मंत्रिजी और वीजेपी को राम पर वदरोसा नहीं रहां उनको ब प्रदान मंत्रिजी पर है और पिछडों के बारे में नौनAnd शीव की वो पंक्ती आत्म मोक्षार्थम जगत हिताइचो संपुर्ण विश्टुका और भानव का कल्यान और खुद के मोक्ष की कल्पना हमारे अराध्य गुरु शीव ने इसी पंक्ती से अपने जीमान दर्शन की सुरुबाद की और यह जो देश है ना यह अध्यात्मिक्ता पर है यह कंप्लिट किसी धर्म या किसी मजभ पर अधारी देश नहीं है यह मानविय मुल्यों के लिए जाना जाता है संत की एधी बात करूँगा तो राम क्रिस्न परभंस बिवे कानंद कबीर बाल मिकी संत रविदास हम संत उसको कहेंगे मैं सभापती मोद है शुरू करूँगा जाती जनगना से हमारी सरकार जब थी तो उन्होंने जाती जनगना का निर्णे लिया और बिहार में जब जाती जनगना की सुरुवात हुई ललन बाबु नहीं है अभी नहीं तो मैं उनको सुनाता तो उनमें जो सर्वे आया 98% लोगों के पास लेप्टॉप और कम्प्यूटर नहीं है 96% लोगों के पास भैकिल नहीं है और जो भैकिल है वो यवाई पर है जो भी भैकिल है लगबग 86.2% लोगों के पास एक विगा से नीचे जमीन है कट्य में है धूर में है 9.2% लोग है जिसके पास कुछ भी जमीन नहीं है लगबग 78.7% लोग है जिनके पास फूस का घर है तीन का घर है धीत का घर है उसके पास पक्का मकान नहीं है ना रोजगार है ना नोकड़ी है ना खेत है मजदूरी 280 रुपिया है और वो अभी 20 दिन से जादे नहीं करोना के समय मनमोहन सिंग जी के द्वारा लाए हुए जो मजदूरी एक्ट था उसको खत्म करके मजदूर के ताकत को कमजोर किया गया चार सा रुपिया प्रतेक दिन बहस पहले भी हो चुकी थी कि मंड़ेगा छोड़ दीजिए मंड़ेगा का तो बजट घटा दी गई मेरा सवाल सिधा था कि प्रधान मंत्री जी आपके सस्वी है वर्ड इनको भोलो करते हैं तो फिर कॉंग्रेस चलीसा और नेरू इंदरा और राहुल चलीसा बंद करिये न और अपने प्रति इमांदार बनिये न मेरा आपको प्रधान मंत्री जी और बीजेपी को राम पर भरोसा नहीं रहा उनको बीजेपी वाले को प्रधान मंत्री जी पर भरोसा नहीं रहा इन लोगों ने गटबंधन की राजदिती की और जब गटबंधन के राजदिती पर भी भरोसा नहीं रहा तो प्रधान मंत् पूरे चुनों में एक बार भी हिंदुस्तान के संभीधान की हिंदुस्तान के गरीबों की वार्ड के सबसे जादे गरीब देश पूर के पिता इंकम छे हजार रुपिया उससे जादे हिंदुस्तान में लग भग 87% लोगों का जो आय अफवे है वो है पौर के पिता चोह जार और लग भग जो महगाई का कारण है उसमें दलित आदिवासी अत्यंत पिछरा जो समाज के सबसे कमज़ तपके के लोग हैं उसमें मैं आपको बता दू कि उनके ठाली में 160 रुपिया वाला दाल नहीं है 120 रुपिया वाली सबजी नहीं है प्रधान मंत्री जी एदि इतने सा सक्त हैं तो मैं यह जरूर जानना चाहूगा कि 84 करोर लोगों को 5 किलो अरवा चावल आज भी टेक्स के पैसे से क्यों देना पड़ता है मैं सर मजब बोले अब कि 7-8 मिनट छे बार के मेरा रिक्वेस्ट है मैं उस पर कहना चाहूँगा मेरा रिक्वेस्ट है जाती जंगना पूरे देश में डबल इंजन की सरकार है यदि आप OBC से नफरत मत करिये डलितों से आप दूर मत होए मैं मेरा रिक्वेस्ट है विहार का विशेष राज किसी भी परस्तिती में जो आपने पहली बार गांदी मैदान में कही थी और आरा की सभा में कही थी कि हम विहार को अपना बनाएंगे अप मेरा है और विहार को हर परस्तिती में विशेष राज का दरजा देंगे और विशेष पैकेज देंगे मितला, कोशी, सिमानचल और म के लिए उस इराके के इंफ्रास्ट्रेक्चर के लिए लेकिन अभी तक उस पर कोई चर्चा नहीं हुए आंगन बारी आंगन बारी की बहनों की स्थिति आप देखिए आप ममता की स्थिति देखिए आपका वह पॉइंट पर तो बोल रहा हूं मैं हमको तीर भी रख दीजे स ममता आसा मैं वहीं कह रहा हूं से रस्वया सर पॉइंट वाइज बात कर रहा हूं सर मेरा आप कंकूर्ड कीजेगा सर कंकूर्ट तीर में दीजे ने सर तब फिर बहुत क्या फाइदा होगा सर मेरा रिक्वेस्ट क्या है मेरा रिक्वेस्ट है आपका रिक्वेस्ट बताई तोर आदिवासी के में OTF नहीं है। आप चलके जाच कर लिजी। जनलड योजना लगबक बर्बार हो चुका है सर। यह स्मार्ट सर। मैं प्रलत बहुत तो रहा हूं। इसमार्ट मीटर बिझ ली। थो मिनट तो मिनट घरी देख ली। सब्सक्राइब को उनके वादे किस परकार से गांधी मैदान से वादा किया था कि बिहार को किसी भी प्रस्तिती में विशेश राजी का दर्जा दिया जाएगा बिहार मेरा है पिहार मेरा अपना है जिसको उतीत आरक्षन की जरुवत है वहीं बिहार के विशेश राजी के दर्जे के लिए भी उनने आवाज को बुलंद करने के कोंशिस की है दिख्छांस एडू टेक लाया है दिख्छांस सी लर्निंग है बने दिख्छांस का चैनल पार्टनर और अर्ण करे लाखों रुपए प्रती महीने चैनल पार्टनर बनने के लिए विजट करे www.dikshans.com हमारे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद